आप सभी का स्वागत है आज के सत्र में हम प्राथना से शुरू करते हैं और पीछ आप भूमंडल का मैप भी देख सकते हैं अगर मैं थोड़ा से साइड में हो जाओंगा तो आपको मैप दिखेगा इसी को डिसकस करेंगे मैप सही है के गलत है So we'll start by prayers. करुणा सिंदो दीन बंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्तकांचन गौरांगी राधे व्रिंदा वनिश्वरी उरिषभानु सुते देवी प्रणमामी हरी प्रिये श्री कृष्ण चैतन्या प्रगुनित्यानंद श्री अद्वईतक अधर श्रीपासदी का उरुतक्त प्रिंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे आम राम राम हरे हरे इससे पहले कि आज मैं शुरू करूं मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पिछले बार तक का हमने जो कवर करा है क्रियेशन का पाट किसी को थोड़ा भी अगर याद है कुछ क्वेशन है उस पर तो आप पूछ सकते हैं जब तक मैं अपनी स्लाइड शेयर ओपन कर लेता हूं कुछ भी आपको रिमेंब्रेंस हो आपको कमेंट करना चाहते हैं क्रियेशन सही है गलत है आपने ऐसा क्यों कहा क्यों हम कहते हैं तो मैं उसको रिवाइस करना कर देंगे हम अगर किसी का कोई प्रस्ट नहीं है तो हम पिछली बार जो क्रियेशन हमने पढ़ा था इसको थोड़ा सा रिवाइस कर लेते हैं अगर आपको मेरा स्क्रीन देखेगी तो आप बताईएगा अगर के देखेगी तो मैंने लास्ट टाइम जैसे डिसक्शन कर रहा था कि जो भगवत कीता का विश्वरूप है वह एक चोटा मॉडल है क्रिष्णा विराट रूप बिकॉज अर्जुन वांटे तो सी एवरेथिंग इन क्रिष्णा तो क्रिष्णा ने एक चोटा मॉडल प्रस्तुत करा जस्ट सो दाट अरजुन के अंडर्स्टेंड सिरफ अरजुन कुछ समझ सगें के भगवान कितने विशाल है और आने वाल भगवान ने प्रस्तुत करा जो हमें भगवत गीता का विश्वरूप दिखता है और इसको विश्वरूप योग भी कुछ लोग कहते हैं और भगवत गीत का 10 चैप्टर का दे युनिवर्सल फॉर्म अफ दे लॉर्ड ऐसा भी है लेकिन दूसरी तरफ जब हम भागवत पे जाते हैं तो नारद मुनी और भ्रह्मा जी का विस्तार में चर्चा होती है तो जब परिक्षत महराज पूछते हैं जब परिक्षत महराज पूछते हैं ते यहीं से जईने ते यहीं सेप्ट गहांने नारद जीए भ्रह्मा जी से करा था उस समय ब्रह्मा जी कहते हैं कि यह creation होता कैसे है वो पूरा description देते हैं और describe करने के time पे जो Lord का subtle form है वो विराट रूप है जो कि पूरा हम लोग इस पूरे presentation में हम लोग detail में discussion कर रहे थे So that is विराट रूप और भागवत मैं थोड़ा सा आगे अगर जाऊं यहां पर यह देखिए यहां पर हमने इसको देखा भी था हिरन्य गर्ब एंड ब्लूप्रेंट तो यहां पर आप देखेंगे Lord divides the विराट तो यहां से विराट रूप का पूरा description है भागवत का अगर slide आपको दिख रहा है तो आपको बीच में यह जो हिरन्य गर्ब है यह दिख रहा होगा दिस अगर्व दक्षाई विष्णू इस इन हायर डाइमेंशन टो ब्रह्मा जी तो ब्रह्मा जी ड़संट अंडस्टेंड उनको समझ ही नहीं आता कि मिरको करना क्या है यह जो क्रिएशन का मॉडल है के कौन सी चीज कहाँ पर होगी यूनिवर्स का स्ट्रक्चर वो विराट रूप है यह जो इस दिफरेंट वर्म विष्वरूप का फॉर्म है राइप प्रवजीट था एलेवन चाफ्टर आए तो यह जो आए तेंथ क्योंकि वाजरूवात हो जाती थोड़ा थोड़ा लॉड मतलब अरजुन बोलते हैं के यून गार्व एक्स प्रवजीज एक्साफ्टर आप ऴार्प्री थोड़ा थे थोड़ान व्हां यह जो पूछ प्रव्जीं खास मित्र है तो वो पूछ पूछ तेंटर बेहां तो अंकित आप यहां पर देखेंगे कि हम लोगों ने creation का जो की modern scientific हुआ है तो वो कहते हैं कि explosion से सब कुछ शुरू हुआ Similarly एक parallel theory आप कह सकते हैं कि हमारे पास भी है Vedic view जो है जो Vedic literature में है कि Lord Vishnu से it has come out, Maha Vishnu से और from Lord Balram, the four forms come, उनमें से भी संकर्षन से चार निकलते हैं वासुदेव, संकर्षन, अन्यत्पृद्यम, फिर संकर्षन से the three forms, कारणदक्षाई, गर्वदक्षाई, शिर्वदक्षाई, उसके बाद हमने discussion करा था कि प्रधान क्या है और महत तत्वा क्य है, and प्रधान is eternal, जो यह प्रधान है, वो शाश्वत है, the subtlest form of matter, spiritual world में एक हिस्सा, सिरफ one-fourth हिस्सा, जो है वो प्रधान है, it is the first form of matter, most subtle, actually it is principle, यह सबसे पहला शुरुवारती जैसे principle आप कुछ भी करेंगे, तो आपके दिमाग में विचार आ जाएगा, so that sets the principle, आप ज आपको करना क्या है, जो उसका आधार होता है, तो creation है, material world का, उसका आधार है प्रधान, और प्रधान को ही transform होके महत्रत्तो हो जाता है, तो वैवर प्रव, I may ask you to follow us for a second, तो तिलना, वड़े एक्स्प्लें की, from Lord Krishna, there are four forms, and then again they divide, then Mahavishnu forms, and then the one-fourth of the total creation is the material universe, can you hear me, sorry, can you hear me, can you hear me, now we can hear you, okay, sorry, some technical issue, आप बता रहे थे के, जो वन फोर्थ पार्ट है, तो यह जो आपने, हाँ, यहां तक एक्स्प्लें किया, ना, the form, the primary law, Krishna, law, Dalrams, and other four forms, and Mahavishnu forms, and then the total creation में, one-fourth is the material cloud, and then rest, three-fourth is the adhyadmi creation, so, what is the reference, referential scripture for this, I wanted to know, यह सब आपको भागवत में ही मिलेगा, this is third canto, first canto, second canto, third canto, so second canto के अंदर यह थोड़ा सा सुक्ष्मरूप में है, first canto का नाम ही creation है, but creation का उसमें description नहीं है इतना जादा, okay, second canto और third canto में यह detail में है, and any particular chapters and verses, और शुड़ा एगोबा, yes, or I can talk to you later, नहीं, नहीं, मैं आपको reference यह दे देता हूँ, मेरे पास notes भी हैं, और मेरे पास यह references भी हैं, यह, so this is, you know, 1.3.1, अगर आप creation का पता है, आप शुरू करना चाहते हैं, तो 1.3, 1.3 से थोड़ा आगे मूट सेट हो जाता है, that is the first verse you can refer, 1.3.1 in Srimad Bhagavatam, Okay, after that, you will come to 1.3.2, वहाँ परपोट आपको मिलेगा, प्रहुपात का, that is very important for understanding, what is महतत्वा, can you see it on my screen, या, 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 सो प्रहुपात यहाँ लिखते हैं के जो महा विश्नु है, he lies down in the spiritual sky by his own will, तो किस तरह से आप, आपको धीरे धीरे एक एक वर्स जो है, 1.3.1 से, आप आगे पढ़ते जाएंगे, specially the purports, they are very important, फिर उसके बाद, श्रीमत भागवतम 1.10.21, it is the time period, it discusses the time period of महतत्वा, और वहाँ पर प्रहुपात, देसिलूशन की भी बात करते हैं, फिर उसके बाद आपको मिलेगा 1.16 से, मतलब 1.1, पदा कैंटो 1, चैप्टर 16, verses 26 to 30, वहाँ का description ये direct verses हैं, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, there you'll find what is योग निद्रा, of the Lord, causal ocean क्या है, जो विर्जा रिवर है, और महतत्वा, फिर उसके बाद 2nd कैंटो पे आते हैं, तो 2nd कैंटो का 5th chapter, it describes in a lot of details, so 5th chapter 22 and 23 verses, yeah, और और फिर 2nd chapter में, अगर आपको एक थोड़ा सा ओवर्वियू चाहिए, तो कैंटो 2 का 1, 2, 3 chapters, जो 1st 3 chapters हैं, sorry, somebody is annotating, one second, one second, one second, I'll just, can everybody go on mute? I'll mute everybody, okay, I request करूंगा के आप स्क्रीन को अनोटेट ना करें, I'll share it again, web pro, Nito, you can make me grow host, I can manage muting and you know all these things, if you want, okay, so I'll make you a my co-host, bhakti, according to karma and gyan, over karma and gyan, how bhakti is amazing, over and it is better than karma yog and gyan yog, fourth chapter से, how Narayan, how Shreemad Bhagavatam is actually originated from Lord Narayan, वो आपको मिल जाता है, and Vyasadev got it in its meditation, in his meditation, when he was meditating, और वो थे क्या, it was in the form of sutras, Brahma Sutra, chapter 5 to 7, this is very important, this is conversation between Brahmaji and Narad, here you will find all these details of creation, तो मैं फिर से आप आप लोगों को clear कर दूँ, कि जो creation है, that is different from the structure of universe, structure of universe, शिरफ एक universe का जो structure है, उसको discuss करता है, लेकिन जो material creation है, that is a different discussion altogether, वो अपने आप में ही एक discussion है, जिसमें हम महतत्त्वा, प्रधान, प्रकृति को discuss कर रहे थे, जो हमने previous दो हमारे जो चर्चा हुई उसमें देखा था, छोटे में मैंने आपको यहां पर दिखा भी दिया है, किस तरह महा विश्णू जब अपना वो दृष्टिपात करते हैं, उस उनकी जो दृष्टी होती हैं, उनमें तीन चीज़ें होती है, शंभू, मतलब उसका नाम जो है वो दृष्टी का शंभू है, उसमें तीन चीज़ें होती है, जीव, कर्म, ये दो चीज़ तो होती होती है, और तीसरा होता है, टाइम, ओके, यही जो टाइम होता है, यही जो वो दृष्टी होती है, ये एजिटेट करती है, ये इसका फॉर्म चेंज कर देती है, या इसे एक तरह से कहिए कि, मिक्स कर देती है, प्रधान को और बदल देती है महत तत्व में, जो कि सबसे पहला material subtle element है, सूक्ष्म है, लेकिन ये हमारे लिए सूक्ष्म है, ये महा विष्णु के लिए अग्रॉस हो सकता है, लेकिन ये भ्रम्मा जी और सारे living entity के लिए सूक्ष्म है, इसको आप देख नहीं सकते, अब इसको समझ कैसे सकते हैं, तो मैंने एक उधारण simple सा दिया था, अगर आपको महत तत्व और प्रधान में फरक करना है, तो शास्तर से just like a woman conceives a child, एक माता है, उनके गर्भ में जब कोई भी पुत्रिया पुत्री प्रवेश नहीं करते हैं, तो वो प्रधान की इस्तिती है और जब कोई भी जीवात्म प्रवेश करती है, वो महत तत्व है, manifested state है, प्रधान unmanifested है, एम आए क्लियर? अगर किसी को question नहीं है, तो हमने ये creation का overview last time ले लिया था, अब हम चलते हैं अपने next topic की तरफ, जिसका नाम है structure of the universe, सिरफ एक जो universe है, उसका structure क्या है? सबसे पहले मैं आप लोगों से question करना चाहता हूँ, हम सब कम से कम ये तो मानते हैं कि Earth rotate करती है, तो क्या आप में से किसी ने भी इस पे थोड़ा और research करा कि इसका proof क्या है? जैसे science कहती है, कि everything has a proof and until and unless there is a experiment which cannot be repeated, we cannot accept it as science. तो हमारे पास postulation, experimentation, repetition and conclusion. ये चार चीज़ें तो होनी ही होनी चाहिए. अगर mathematical model नहीं है तो भी. postulation means, जो first premise या theory है, experiment, उसको क्या repeatable experiment है और conclusion. और अगर mathematical model है तो बहुत ही अच्छा. मैं आप लोगों से request कर रहा हूँ, अगर किसी ने भी एक भी experiment आप लोगों ने पढ़ा हो, तो please मेरे को आप बताईए कि Earth rotate कर रहा है इसका proof. और या हरे कृष्णा. प्रभू ये दिन और रात होता है, इसका मतलब Earth rotate होती है. तो जी जी ये अच्छी जीज़ है. और दुसरा एक कारण है कि मतलब जो seasons जो होते है, अच्छा, ओके, तो मैं आप से, ओके, अच्छा चीज़ बता है, और कोई लेकिन ये scientific proof नहीं है, ये observation है. आपको एक repeatable experiment चाहिए. दूसरा बात मैं आपको एक और प्रभुजी बताना, आपका शुब नाम प्रभुजी? आजे, आजे प्रभुजी आपने अच्छा चीज़ बताया है, लेकिन ये observation है, अब देखिए, अगर एक छोटी सी चीटी है, हमारे घर में, उसके लिए हमारे घर की दिवार, वो क्या परसीव करती होगी? आप थोड़ा विचार करें. एक छोटा सा चीटा या चीटी हमारे घर की दिवार को कैसे परसीव कर सकती है? उसे वो दिखने में उसके लिए दिवार पहाड है या दिवार ही है, क्या होगा? तो तो पहाड जैसा लगेगा तो क्या यह पहाड है पहाड नहीं पहाड नहीं है इतना तो हम मान रहे हैं कि वो चीटी का परसेप्शन गलत है चीटी के लिए वो क्या समुद्र है उसके लिए समुद्र लगेगा हमारे लिए परसेप्शन यह यह जो परसेप्शन है तो क्या वो परसेप्शन एपसल्यूट है तो इसी तरह हम जो परसीव कर रहे हैं वो absolute नहीं है और इसलिए अगर हम कहते हैं कि प्रिथवी घूमती है और दिन और रात होता है तो तो पता सन भी घूम सकता है अगर सन घूमेगा और वाकई में हमें सन ही घूमता हुआ दिखता है सन और मून या फिर प्लैनेट्स या फिर जितने भी वो सितारे हैं घूमते हुए दिखते हैं तो हम उसको सही न मानके हम उल्टा क्यों बोलने लगते हैं कि प्रिथवी घूमती है कोई scientific model जब हम कुछ प्रेमाइज देते हैं या अपनी बात रखते हैं तो उसको back करने के लि लीजे मैं एक बात कहूं तो अगर दूसरी बात उसको parallel theory आ गई तो यह तो गलत हो जाएगा यह absolute नहीं हो पाया तो क्या हमें जो सूर्य है वो east to west जाते हुए दिखता है similarly आप कहीं का भी चांद देख लीजिए वो भी east to west ही जाता है चांद को हम कहते हैं कि चांद घूमता है और सूर्य को कहते हैं कि वो stable है इसका कोई scientific proof है क्या मैं आप लोगों से प्रश्न कर रहा हूं एक भी प्रूफ बताईए एक भी जो modern science के पास है हम हम बिना कुछ तर्क करें हम accept कर रहे हैं जो किताबों में लिखा है कि एक भी प्रूफ है तो बताई है कि यह प्रवजी जैसे हम कह रहे हैं कि उसका सब्सक्राइब है और जित्ते भी माई मैं क्या क्या सब्सक्राइब होगा है कि एक सब्सक्राइब है यह फिर्पार में हां सही है क्योंकि रिल्लाटीव मॉडल गलत है ना हमारा अगर आप एक जीज़ मानिए फॉर एक जामपल अगर आप मानते हैं कि Sun Center में है और बाकी सब फ्लाइनट्स रोटेट कर रहे हैं है ना तो आपका रेफरेंस पॉइंट Sun हो गया डाट इस दे हीलियो सेंट्रीक मॉडल वो हीलियो सेंट्रिक मॉडल हो गया लेकिन अब अर्थ को सेंट्र मान लीजिए और सभी चीजों को गुमा दीजिए सेम कैलकुलेशन आएगा सेम कैलकुलेशन आएगा क्योंकि अब जैसे मान लीजिए कि हमने रेलेटिव मोशन का सिद्धान्त पड़ा है अगर दो गाड़ियां साथ में जा रही है और दोनों की स्पीड पांच किलो मेटर परावर है तो एक मतलब दोनों एक साथ चल रही हमने ट्रें में भीजा का कभी कभी ट्रेइन बगल वाली पट्री पे कभी-कभी सेम स्पीड में चलने लगती है तो आँआ बात कर सकते है दूसरे कि से जो खिल्की में बैठी है ऐसे लगता है वो फिक्स होगे अपनी जगे तो रेलिटिव मोशन का सिद्धान्त कहता है कि अगर एक ट्रेन को रोग दो तो दूसरे की भी स्वीड जीरो हो जाएगी लेकिन उसी जगे अगर एक ट्रेन पांच की गती से जा रही है एक पचिस की गती से जा रही है तो एक को रोको के दूसरी 20 की गती हो जाएगी और अगर दूसरी को भी रोग दोगे तो पहली की भी माईनस 20 की गती हो जाएगी यस और no यहेस इसका मतलब आप पत्त दोनो मॉडल को सही मान सकते हैं, है ना relative motion के सिद्धान्त से, जो calculation आपकी सूर्य को बीच में रख्के आती है, वही calculation अर्थ को बीच में रख्के आएगी, लेकिन ऐसा नहीं कर सकते कि आप अर्थ को एक जगे stable करें और फिर सूर्य को घुमाएं और सारे बाकी planet सूर्य के सूर्य को बीच में रख्रहें, सब कुछ बाकी घुमता है, इसी तरह अगर अर्थ को बीच में रख्दें और सब कुछ घुमादें सेम calculation आएगा अच्छा तो तो प्रभुज जैसे आपका के नादब यह है कि जैसे अभी मार्स पर से सैटलाइट गई हैं तो उसकी calculation सारी थोड़ा बट मैं देखा था उसकी सारी calculations ऐसे थी कि मार्स का जो संट के रोटेट कर रहा है वो calculations करके वह सैटलाइट यहां से जो बेजी और से इंडिया से जो बेजी मार्स पर वह ऐसे मतलब reference point आपको लेना है जैसे आप x-axis पर अगर आपने mathematics पड़ी हो ने आपको अगर वाइड बोर्ड है मेरे पास तो खेर यह पता mathematical question हो गया अगर आप point a को reference मानते हैं तो वह zero हो जाता है आपका अब जैसे कभी-कभी पता चोटा example अगर आप वजन तोलते हैं दुकान पर तो वह क्या करता है कभी-कभी डबा रखता है पहले और फिर वजन तोलने के सेम है तो इसी तरह reference आप दोनों को ले सकते हैं लेकिन मैंने यहां पर कुछ भी conclude नहीं करा है मैंने सिरफ reference point के बारे में अभी बताया है हम अभी सिरफ introduction लेकिन आप में से में को किसी ने भी एक भी scientific proof नहीं बताया कि अर्थ घूम रही है सिरफ एक प्रभुजी ने बीच में बोला कि जो seasons हैं वो आते हैं तो वो तो आपको दिखेगा और यह तो हम देखते ही है कि Sun इस टू बइस जा रहा है मून भी इस टू बइस जा रहा है सारे स्टार्ज भी इस टू बइस जा रहे है कि अब या या इज या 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 यू वस टेंग संव्धिंग कि अम एक चीज पूछे जाता था जैसे आप सीदम का कह रहे थे तो जो हम कह रहे हैं कि आर्थ स्टाटिक है इसका मतलब अपने अक्सेस पर गूम रही है वह भी नहीं गूम रही है तो अभी हमने कवर नहीं कर रहा है आप थोड़ा आगे के प्रशन पूछ अच्छा प्रश प्रशन है हमारा डैट इस लिमिटेड एक चीटी को एक छोटी सी चीटी को वह कितना भी बड़ा टेलिस्कोब बनाए उसके लिए कितना भी बड़ा हो उसको अपने आख से जो परसेप्शन होता है उसी का इंटरप्रेटेशन है लेकिन वेदिक नॉलजज में इट इस कमि को बताते हैं कि भाई इस कुए के भार भी एक सागर है तो वो कहता है यह तो असंभव है तुम मेर को देखाओ लाके let us see थोड़ा आगे बढ़ते हैं अरी क्रिशन यहाँ नादाजी और प्रबजी वान दौट इस ड़िएट इस त्रीएशन हाशन हास्मानिसेट टूट बड़ा हिएए तो आठ वहरुजशन है जां ग्रइशन ता इस बंदी आठीज को ऑगी पार से दिलेशन it can't be like resting yeah true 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 yeah that is a very good point that if it is yeah so so point is that we are always thinking that you know for sure we have a model of universe in our head yes Mataji we have some model in our head that there is a you know empty space okay and that empty space some bang happened or some explosion happened somewhere and that's why everything is going away from other things you know whatever explosion happened due to that everything is moving away yes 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 and that's why everything has been set in motion yes now the point is who will clarify or who will prove that there was a big bang what is the proof we have that we had a big bang the science cannot prove it the science so that's why there is something called as anuman yes yes so scientists also rely on anuman this is just an anuman because they see so for example you see that everything is moving so they have postulated that if we go back in time everything would have been a point if everything is moving away at a point of time everything would have been at one place yes so that's why they say must be there must be some big bang so big bang theory of creation is correct or wrong mataji that is the accepted theory in the modern scientific view but they do not have any any scientific basis that is just a postulation that is just a postulation that is an estimate as per the scriptures it is not there sorry come again as per the scriptures it is right or wrong it is it is completely wrong but and if we don't see a scientific decision then we can't say that there is no proof yes so even I was at that point that we have seen in the last mataji we have seen in the last of our sessions how creation happens so from the each and every pore of the lord maha vishnu the small small universes for for maha vishnu it is a small universe only millions of universes comes out yes yes and that is also you know written in the brahma samita yes so so you can go through brahma samita it is there but point is there was no explosion kind of a thing you know just like you know just like an egg comes out of the body of a hen there is no explosion okay so explosion cannot be proven by science it is just a postulation this explosion or a dhamakah we can't do this we can't do this this is just a principle which modern science believes so first of all modern science doesn't do anything there is no proof I'm saying that the earth is still this if you can give it one proof if you can give it if you can give it one that is irrefutable that the earth is running the earth it is the irrefutable proof if you can give it I will immediately close down this session there is no proof but we have been studying since our childhood the same point again and again and then we thought that it is true that is what there is okay two proof people have taken two proofs now I will go to that point I will go to that point one is a focal pendulum in 1821 1821 1821 1821 1821 1821 1821 some scientist called as focal he said there is something called as focal pendulum okay with a small string if I can tie a pendulum in a very big dome with a small string or if the earth is running then the pendulum will change if the pendulum is running and the earth is running and the pendulum is running so the earth is running because of motion of inertia we say that in science it will change the motion the motion that will change the motion the pendulum is the centrifugal force because of the motion the motion will change the motion and the stable cannot stay so if the earth is stable then the pendulum will go to that so these people say this is proof that the earth is running okay now what is the fault what is the fault the most big fault is you don't say that the universe is running so for example if you say that the earth is running and the centrifugal force is running the pendulum that is changing its motion so the same theory where the earth is the outside even if it will run so the same thing should apply or should not yes so there is a fault in this but nobody is studying the fault of this there is no proof you can't do this you can't do this you can't do this the second coriolis force the science coriolis force is that imaginary force ifban if I go here means you have to go here with the you have to go point A to point B if you will run there he will run thearmed force so the earth is going by the way if you work by the estág if you may not तो बॉल पॉइंट A से पॉइंट B पे ना गिरके जो आपका डिजाइड पॉइंट है वो पॉइंट C को टच कर जाएगा क्योंगी अर्थ घूम गई बीच में से येस पदा मेरी बात थोड़ी थोड़ी समझ आ रही है आपको इस परशी सब्ढ़र इसका कोई भी पॉफ नहीं है तो कम से कम वहां तो दिख भाएभी अमरीका ने रसिया पे मतलब पता रसिया ने मिसाइल छोड़ा अम्रीका पर और वो समंदर में गिर गया क्योंकि वो फ्लाइ करेगा पॉइंट A से पॉइंट B लेकिन अर्थ रोटेट हो जाएगी और जो मिसाइल हो हवा में है तो दूसरा पॉइंट हिट करेगा तो रॉशियन जब जो मिसाइल जो जो भी सिस्टम है जब वो डिजाइन होता है तो वो कोरियोलिस फोर्स करने के लिए जब जो भी मिसाइल है वो हवा का जितना भी उस पर फ्रिक्शन लगेगा उसको ओवर कम करने के लिए वो जो फ्रिक्शन है उसकी डिरेक्शन चेंज करता है और वो किसी भी तरफ जा सकता है राइट और लेव दोनों तरफ लेकिन कोरियोलिस फोर्स हमेशा एक तरफ एक्ट करता है तो वो भी गलत है इनके पार हां बताइए आप जैसे बोल रहा है कि धरती नहीं गूम रही है या दरती गूम रही है दोनों साइंस बोलती है रोटेट हो रही है तो अगर कोई प्लेन धरती के ओपर से लेके जाया हम हां तो वह दूसरी जगे करा देगा गुरुत्वा कर्शन नीचे खीचेगा ना नहीं नहीं आप सम्हाव यारेबल टू मैनेज इन स्पेस ठीके ना ओके वो जो ग्रिविटेशनल फोर्स है आर्थ का हां वो उसको पकड़के रखेगा उच जगे पर इसलिए वो घूम तो उसके साथ ही घूमेगा तो शायद इसका अभी तब कुछ समझ में नहीं है कि इसका जो आप देना चाहिए देखिए प्रू यह सिरफ धारणा है हम जब पता इंटर कॉंटिनेंटल ट्रेवल करते हैं कि आप भारत से और अमरीका जाएंगे अगर भारत से अमरीका जाएंगे तो तो यह सब जो पत एटी सी का या फिर ट्राफिक कंट्रोल कैसे होता है उसमें एक भी साइंस का प्रिंसिपल यह जो पता साइंटिक्स लोग कहते हैं प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाते हैं वो लोग जब हवाई जाज उडाते हैं तो सिरफ एक ही एक ही चीज होती है जो कंसीडर होती है वो ह प्रुपात के वर्ट पर मेरे को पूरा यकीन है अभी हम कूद रहें एक ही जगह पर जी मैं एक घंटे दक कूदता रहूं तो क्या दिवारा के टकरा जाएगी के मुझसे हाँ यही बात है ना तो हम एक जगे खड़े हुए और दूसरा बात यह है कि अगर अर्थ रोटेट भी हो रहा है अगर अर्थ रोटेट भी हो गया तो आपको ऐसा पता है थोड़ा तो आपको महसूस होना चाहिए और बहुत बहुत ज्यादा स्पीड है वो कोई छोटा मोटा स्पीड नहीं है दूसरी बात जो ओशन्स हैं यह ओशन्स वुड़ेफ जो पानी है कितना भी आ पूशन्स ऑफ दे वर्ल्ड अगर आप जोगरफी पढ़ें दे मूव इन सेवरल डारेक्शन्स जो ओशन्स हैं वो अलग-अलग पता डारेक्शन्स में फ्लो करते हैं सिरफ एक डारेक्शन में फ्लो नहीं करते हैं अब आप उसे कैसे जुट लाएंगे तो मतलब यह कि ज उसका रूटेशन अलग है और जी जी प्रो जो इंडियन ओशन है उसका वो रोटेशन नहीं है मैं अगें कह रहा हूं जो पैसिफिक ओशन है वो मूव कर रहा है एक पर्टिकुलर स्ट्रीम में और उसके अंदर भी उसके अंदर भी रीसेंटली साइंस का आप यह नेट प बढ़े भी होंगे बच्चों को भी पढ़ेंगे शायद ओशन करंट्स होते हैं ओशन करंट्स अर्थ के रोटेशन का उन पर कोई प्रवावनी पड़ता अब इसको आप कैसे बताएंगे अगर यह कह रहेंगे अर्थ मूव करती है तो ओशन भी करंट भी चेंज हो जाना प्रोटेशन दूसरी बाट और दूसरी बाट यह जाएं बताय। यह सभी लोग मानते हैं दुनिया में कि जभी भी वायू प्रवा होता है, it is because of the winds because of which the ocean moves. Everybody accepts it. It is a established fact. यह एक चीज और पूछेंदी प्रुजी कि जो आर्थ का मैगनेट होता है, आर्थ का मैगनेट है, नौर्थ पॉल और साउथ पॉल और साउथ पॉल होगा है और अगर वह पास में आएंगे तो फिर रिपेल करेंगे, अट्रेक करेंगे, तो यहां से यू कन डिनाए कि देर इस नो रोटेशन एक्चुली और दूसरी भी पॉइंट यह है, कि यह मैगनेटिक फिल्ड जो है, यह मैगनेटिक फिल्ड बहुत ही सूख्ष में है अर्थ का, अगर आप माने के मैगनेटिक फिल्ड है भी और वो चेंज होता रहता, दूसरा भद क्या है, आज कल आटिकल ने, चेंज तो इसलिए हो जाएगा, अगर यह माने, कि अर्थ रोटेट कर रही है, तो आज इस डिरेक्शन में एन है, तो कल इस डिरेक्शन में ऐस हो जाएग तो को रिपल करेंगे एक दूसरे को, नहीं, नहीं, उनका सिद्धान्त क्या है, अब जैसे गोला है, आपको मेरा हाथ दिख रहा है, अगर यह गोला टेड़ा है, और इस पे जो मैगनेट है वो नौर्थ और साउथ है, तो अगर अर्थ आप इस्ट टू वेस्ट गुमाए और एक बीच में सीख डाल दे तो सीख पर फरक नहीं पड़ता ब्रोव, जो लट्टो होता है, नहीं, वो मैगनेट कुछ ऐसा है नहीं, वो imaginary मैगनेट है, मतलब ऐसा को यह आप नहीं सम्झेंगे है, मतलब वो मैगनेटिक लाइंस जो है, वो वर्टिकल है कि होरी मैगनेटिक फिल्ड कैसे है मतलब पिर हाँ, हाँ तो मैगनेटिक फिल्ड जो है वो वर्टिकल लाइन होते हैं, वो होरीजॉन्टल नहीं, तब ही मैं आपसे कह रहा हूँ, जो अगर आप लट्टू को घूमते गुए देखा होगा, तो जो लट्टू का बीच का सीख होता है उसका, जो इस होता है, जिस पे लट्टू घूमता है, लट्टू के गूमने का उस पर फरक नहीं पड़ता है, जो बीच में होता है, क्योंकि वो रट्टिकल है, लट्टू घूम रहे होरीजॉन्टल. तो फिर आप जो ऐसे बोलते हैं कि जो मेगनेट लटका देंगे तो आपके साफ से फिर वो फिलोस्फिय गलत हो जाईए ना था है वो horizontal आप उसे ऐसे जमीन से compare मुत कीजिए क्योंकि जब आप North देखते हैं तो वो उपर की तरफ ही है वो vertical वो पता dimension fix हो जाता है तो आपको ऐसा सीधा दिखता है क्योंकि पता है वो आपके floor बना हुआ है तो वो horizontal नहीं है वो धर्ती के लिए vertical ही है what पत्थ है तो तो भूत है जब आपके यह लिए पूर्फ करने के लिए मैंने देखे है एक कि मैंने तीक फिल्ट जो है अर्ध वो मून नहीं होता है मूलाब अर्थ पे कुछ ऐसे प्लेसिस है जब हम ने पे सर्च करें तो मिलेगा के ऐसे प्लेसे सहांपर मैंनेटिक फिल उ शांकेश कोलना सबकसर करें पाशपिस को इस अजय ए सप्राइटी्स Comesden यह रहिं है तो प्राइटीज स्प्राइब शांकेश्थ सीष्ट मुंट आफ तो अप तो नियुक्ष अज अंस यह संट रहिं प्राइट कोट सप्तितो कुछ कुछ पता है साइंटिस्ट लोग इसे अबरेशन कहते हैं प्रूव दे से डैट एक नॉर्मलाइजेशन का पता मैगनेटिक फील्ड है अर्थ पे लेकिन कुछ प्लेसेस पे देरिजने अबरेशन तो वह जो एबरेशन है अंकित प्रूव एबरेशन है यह आपको नेट से अगर दिखाऊ इफ आपन दनेट खेर थोड़ा सा दिसकेशन दूसरी तरफ जा रहा है moving आपको स्क्रीन दिख रही है Hare Krishna not yet not yet आपको स्क्रीन दिख रही है by the time you share the screen I would just like to mention the point of whole discussion was that the theory can be explained in multiple ways which suits the current reality like for example the changing of seasons you know moving of stars so they can have a multiple theory which can all hold true at a point and we believe one theory which has been told by the modern science from beginning but the whole point of Vedic Osmology is that it provides a more alternative and more convincing theory that's I think the discussion right yes the point is ये नासा की साइट है आपको दिख रही है या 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 तो ये जो अंकित प्रभू कह रहे हैं बहुत अच्छा पॉइंट है कि पहले आपने सोचके ही बैठे हैं कि अर्थ घूम रहा है फिर उसके बाद आप उसे मतलब सब चीजों को ना आप उस पर अलाइन कर रहे हैं आपने पहले मान लिया है कि ये अर्थ घूम रही है फिर उसके बाद सब चीजों को अलाइन कर रहे हैं अब ये लोग एक्स्प्लेन नहीं कर पाते थे कि ये जो नौर्थ पोल है ये घूमता क्यों नहीं है तो फिर उसके बाद गैलीली और जो दूसरे साइंटेस्ट हैं उन लोगों ने का अर्थ को टेड़ा कर दो ये घूम रही है लेकिन ये टेड़ा होके घूम रहा है आप देख रहे हैं पहले जो है हमने मान लिया है कि ये मॉडल सही है फिर उसके बाद हम बात करना है मतलब पता जो भी हम एक्स्प्लेन नहीं कर पा रहे हैं उसको उस मॉडल में फिट करने की कोशिश कर रहे है तो जब भी हमारा कहना है कि मैथमेटिक्स में अगर आप वन प्लस वन थ्री लिख देंगे उसके बाद आप कुछ भी कितना भी बड़ा उसमें पता साइन थीटा कॉस थीटा लगाएंगे आपका सारा कैलकुलेशन गलत आने वाल है हम यह नहीं कह रहे हैं मॉडन साइन्स गलत है हम आगे इसमें भढ़ेंगे तो मगनेटिक फील्ड का बाता है क्या आप लोग देख सकते हैं ऋऌपे नर्थ को ओर यह जोग्राफिक नर्थ मेगनेटिक बेड़ाते हैं यह एक्शुल मैगनेट का नॉर्थ ही है है actual North क्योंकि यह नॉर्फ मेगनेटिक पोल हो गया लेकिन यह पदें नीचे की तरफ जो लाल होता है वह मैगनेट नॉर्ठ हो जाता है यह भी अपने अभी तक यह थोड़ा इंट्रोड़क्शन था आज का लेकिन अब हम भागवत्म की तरफ भढ़ते हैं सो भागवत्म में कहां कहां पर है आप देखेंगे वेदिक लिट्रेचर से दाट इर इसा मूव्मेंट अब अब सब्सक्राइब का बात सुना होगा सब्सक्राइब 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 कोई ऐसा जिनोंने नवग रहा नहीं सुना जो नौ ग्रहा हैं उनमें से प्रिथवी ग्रहा नहीं है जो नवग्रहा हैं आप ये भारत में किसी से भी पूछ लीजे किसी भी भ्रहमन से नवग्रहा कौन से हैं प्रिथवी ग्रहा नहीं है कोई बता सकते हैं अगर प्रिथवी ग्रहा है तो in vedic literatures earth is not a graha it is not a planet yeah so navagraha which are you know very simple go by monday tuesday you know you know you know go by you know first of all sunday comes so sun then monday moon yes then tuesday mangal then wednesday buddha then thursday guru then friday shukra then shani these are the seven planets plus there are two more planets rahu and ketu which are invisible okay so these seven grahas they are moving can you mute everybody can everybody be on mute i'm i'm sorry i have to again and again tell which are the seven grahas plus two invisible grahas rahu ketu these are the nine grahas these are the nine grahas these are the seven calculations if our model is wrong then tell you know 15 rupees ka tika tika you know eclipse sunrise sunset moonrise moonset everything is written crystal clear i have to go science i have to go science up site do you have to go moonrise moon set up यह लोग निकालते हैं हमारे याँ वो जंतर मंतर थे हमारे यह टीका में लिखा होता है जो प्रते एस्ट्रोलोजिकल चार्ट्स होते हैं इन ही शास्त्रों की गढ़ना पे सारे शास्त्र का हमारा कैलकुलेशन है सन्मून का दे आर ओल एक्जैक्टली मैचिंग इस पॉइंट का आप एक बर विचार कीजिए कैसे हो सकता है अगर हमारे पास वेदिक नॉलिज में पता है उसमें गलती होती हमारे मॉडल में गलती होती तो हमारे कैलकुलेशन कैसे सही है कैसे कैसे हमारे कैलकुलेशन सारे सही बैठते हैं हमारा संराइज मून राइज संसेट मून सेट सब सब पर्फेक्टली मैच होता है कैसे होता है अरे किस्टन पुरूजी येस सास्त्रों में जैसे ऐसा बोला जाता है कि मून इस क्लोजर टू अर्थ हाँ आएंगे प्रूव यह पता मैनी मैनी डिटेल्स हम लोग आगे जा रहे हैं हम जब क्योंकि यह सिरफ आज का ही सेशन नहीं है एक गंटे के आसपास हम कवर कर चुके हैं हम यह थोड़ा सा एक्सेंट भी करेंगे तीन-चार सेशन इसमें और आगे जाएंगे और यह डिटेल में हम लोग भागवत क्या कहती है उस पे भी चर्चा करेंगे जो भागव करती है इसका कोई प्रमाल किसी के पास नहीं है देर इस नो साइंटिफिक प्रूफ दैट कैन भी यह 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 अंडावड़िद्ली स्टैबलिश दिस फैक्ट अर्थ रोटेट्स 1821 का सिरफ एक एक स्पेरिमेंट है उसके बेसिस पर यह लोग कहते हैं उसमें भी बहुत सार अर्थ इतनी बड़ी है उस पैंडूलम मतलब डैट इस इंसिग्निफिकेंट आप कितनी भी बड़ी बिल्डिंग में पैंडूलम बनाई है वो बहुत इंसिग्निफिकेंट है उससे बड़ी बड़ी चीजें हमारे पास हैं जो साइंटिस लो एक्स्प्लेन नहीं कर पाते जैसे की ओशन करंट्स ओशन करंट्स दे आर अनेबल टू टेल वाई विंड एफेक्ट्स ओशन दुनिया में कहीं भी चले जाईए मौन्सून विंड की वज़े से होता है सब्सक्राइब करें विंड साइकलोंस इस बिकॉज ऑफ प्रेशर वेल्ट कहीं पर लोग प्रेशर हाई प्रेशर यह मौडन साइंस कहता है तो पहली बात धर्ती घूम रही है इसका कोई प्रमाण नहीं है अब हम आगे जाते हैं अगर धर्ती घूम नहीं रही है तो हमारा वेदिक मोडल कहता क्या है थोड़ा साम लोग आपको स्लाइड एडवांस दिखेंगे क्या आपको स्क्रीन दिख रही है जो आपने बता है नाइम प्लानेट एंड अर्थ इस नौट काउंटेड तो दूइप दो पानी मतलब वो जिसके आसपास दो पानी है उसको दूइप कहते है जैसे की आइलेंड उसके इर्दगिर्द पानी है तो अर्थ इस दूइप हम वो कैसे और अर्थ क्या है यह भी हम आगे डिसकस करते हैं मैं बस एक स्लाइड पर आना चाहता था जहांसे मैं शुरू कर सकूं तो कैसा है आप आप लोगों को यह स्क्रीन दिख रही है यह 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 अब देखिए यह प्रित्वी है कुछ इसी तरह का प्रोजेक्शन प्रित्वी है अब इसे ऐसे मत माने कि यह फाइनल मॉडल है क्योंकि हमा जो हमको दिख रहा है न वो रियालिटी नहीं है वो क्यों रियालिटी नहीं है मैंने वो सिंपल सा कीले का या चीटी का एक्जामपल दिया था वो चीटी को दिवार जब दिखती है तो उसे पहाड जैसा लगता है वो लेकिन उस पहाड के उधर की साइड क्या है और पता सीड़ी कहां पे है वो घर में किचन कहां पे है यह चीटी कुछ भी कर ले पता नहीं लगा सकती it is impossible for that insignificant creature to know what is where in the universe it is so huge है तो शास्त्र से ही विकेंण accepted अब आप कहेंगे कि कि अइसा दिखता है कहीं पर प्रत्यक्ष हम देख सकते हैं तो जो हमें प्रत्यक्ष दिखता है पहले हमें वो मानना चाहिए हमें प्रत्यक्ष क्या दिखता है सूर्य और चंद्र दोनों एक डिरेक्शन से इस्ट से पूरब दिशा से पश्यम दिशा में मूव करते हैं यह हमें मानना चाहिए क्योंकि यह हमें प्रत्यक्ष दिख रहा है जितने भ लागते हैं कि जो मून और सन का जो रोटेशन हमें अपनी आँखों से दिख रहा है कम कम से कम उसको एक्सेप्ट करें और जो जो ओशन करेंट का मैं ने अच्छा एक्जामपल दिया मैं बार-बार इसलिए कह रहा हूं को ताकि फिकॉज इस वंडरफुल एक्जामपल तो ज दिखाल दारेक्शन में और बहुत तेजी से तो विंड एक ही तरफ लो करती जो जो नॉर्दन भी हमिस्फरे है उसमें इस से वेस्ट और जो वह सदन हमिस्फरे है वह वेस्ट To East ठीक है तो अर्थ कैसा है यह भूमंडल कैसा है तो भूमंडल आपको यह बीच में सरकल दि अब मैं चीजों को थोड़ा सरल बनाने के लिए आपके पास एक model प्रस्तुत कर रहा हूँ, वो model हमारा पूर्ण हो जाएगा, तो हम देखेंगे कि आगे क्या ये final model है, नहीं ये final model नहीं है, बट this is one of the models, क्योंकि भागवत की हर एक श्लोक के बहुत सारे अर्थ हो सकते हैं, और जब ये ब्रह्मा जी कहते हैं पांचमें सकंद में, और इसे शुकदेव को सामी कहते हैं, कि हे परिक्षित महराज, ये ब्रह्मा जी को समझ नहीं आता है, कि ये model कैसा दिखता है, तो जब ब्रह्मा जी को समझ नहीं आता है, शुकदेव को समझ नहीं आता, तो हम रहे हैं, एम है भागवत को पढ़ना शुरू करना, that is the aim, so aim is not, हमें, पता, astronomer, astrology और ये सब में, डीप में नहीं जाना है, कि sun, ultimately, you know, if the sun moves, or the moon moves, what is the aim, aim is to, you know, get into भागवतम, और दूसरा, हमें next generation को जब transfer करना है, तो हमें अपना legacy कैसे, पता, वेदिक कल्चर का transfer करना है, उसके लिए है, so aim is भागवतम, of course, लेकिन model बहुत interesting है, लेकिन final नहीं है, क्योंकि काफी interpretations है, मतलब scholars में भी, there can be multiple models, इसलिए आप देखेंगे, modern science के पास भी, कभी Pluto जो है, उनके नवग्रहस में, उनके nine planet से भार हो जाता है, कभी-कभी Pluto वापिस आ जाता है, लेकिन similarities है modern science में, वो हम देखेंगे कैसे, तो तो देखिए, हमारे पास तीन चीज़े हैं, एक भारत वर्ष, एक भूमंडल और एक भारत भाग, ठीक है, भारत भूमी, तीन चीज़ें अभी के लिए मानते हैं, आज के सिर्फ सेशन के लिए धीरे-धीरे चलेंगे, तो भूमंडल क्या है, यह आप यहां जो गोला देख रहे हैं, this is universe, अच्छा, इस universe को आधा जो भरता है, that is गर्बोधक सागर, it is not water, यह पानी नहीं है, यह गर्बोधक सागर है, जो आप उसको अप कह सकते हैं, पानी कह सकते हैं, लेकिन यह ट्रांसेंडेंटल है, यह दिव्य है, यह नॉर्मल पानी नहीं है, जो हमें दिखता है, यह गर्बोधक सागर है, इस गर्बोधक सागर के बीच में, जो यह अंड है, भ्रमांड, भ्रम अंड, जो यह अंड है, इसके बीच में एक डिस्क है, यह कैसा डिस्क है जैसे आपने प्लेट देखा है क्या आप लोगोंने जब खाना खाते हैं वो थाली होती है तो आप एक थाली लीजिए और और कोई एक ऐसा गोला लीजिए स्फियर गोला जैसे बॉल होता है और अंडे से थोड़ा छोटा करके उसको उसके बीच में अलग-अलग भाग हैं, मतलब उसको कई parts में divide करा है, किसने divide करा है, प्रियवरत महराज में, भागवतम 5th Canto says, प्रियवरत महराज, सिरफ जानने के लिए second session में जब हम जाएंगे तो इसको और detail में देखेंगे, तो जो भूमंडल है, that is not earth, earth is just a part of that, तो अब मैं whiteboard खोलता अगर आपको कहीं भी समझना है, तो please पूछिए, ठीक है, हमारे पास ये एक छोटा सा plate है, अब देखिएगा, ये जो आपको beach का plate दिखाई दे रहा है, this ये जो beach का plate है, ये हमने इसे expand कर दिया, ये अगर हम इसे beach के plate को, जो हम भूमंडल कह रहे हैं, इसको expand करें, तो ये कैसा हो जाएगा, ये आप इसे देखिएगा, ये जो plate है, बड़ा plate, ये अगर हमें उपर से देखूँ, अभी तो मैंने side से देखा था, अगर हम इसे side view लेंगे, लेकिन अगर मैं इसे उपर से देखूँ, अगर भ्रह्मांड के उपर से जाके इसे देखूँ, तो मिर को ये support देखेगा, जैसे हम थाली को देखते हैं, थाली को side से आप देखेंगे, तो single देखेगा, उपर से देखेंगे, तो आपको ऐसा chapter देखेगा, इसके अंदर, इस भूमंडल के अंदर, एक 7 islands हैं, ऐसे करके, गोल-गोल, एक, दो, तीन, ऐसे 7 भूभाग हैं, जो सबसे अंदर वाला भूभाग है न, जो यह वाला भूभाग है, उसका नाम है जंबू- दूइप, तो अगर मैं इसे ऐसे दिखाऊं, इसे मैं बड़ा करता हूं, ये अंदर वाले भूभाग को, इस जंबू- दूइप में, इसके भी भाग हैं, इस जम्बू द्वीप के भी भाग हैं, उनके बारे में मैं discussion next lecture में करूँगा, लेकिन आप ऐसा मानिए, कि कुछ इस तरह से भू भाग हैं जम्बू द्वीप के, ठीक है? अब देखिए, ये जो हमारा भू भाग बचाना जम्बू द्वीप का, इस और इसको थोड़ा दब बड़ा कर लेते हैं, अपने जम्बू द्वीप है, है ना, तो अब ये जो हमिस्फेर बचाना, हमिस्फेर दिख रहा है आपको, लास्ट में, येस और नो, आप मेरे साथ हैं सब लोग, येस तो इस हमिस्फेर के, बिर्कु से ये, येस, तो इस हम हमिस्फेर को मैं थोड़ा ये बड़ा वाला अपना भूमंडल मिटा देता हूं, अब देखिएगा, थोड़ा ये भूमंडल अमने रब कर दिया, सिरफ हमिस्फेर लेते हैं, सोरी, सिरफ हमिस्फेर लिया, इस हमिस्फेर का नाम क्या है, इस हमिस्फेर का नाम है भारत वर कि अरे कृष्णा तो तो अगर मेरे पास PPT में है तो आपको दिखाता हूं अच्छा समझ आ जाएगा आप अपने स्क्रीन पर यह मॉडल देख रहे हैं यह यह हमारा यह यह भूमंडल है यह भूमी देवी हैं ठीक है अब आप जो यह नीला वाला काला फिर ग्रे वाला फिर एक और काला फिर यह सारे हमारे दूइप हैं अजगे अगल जबसे बीच वाला自शन सबसे बीच यह वाला उसका नाम जंभू दूइप है उस जंभू दूइप का यह यह नक्षा है ऐ ठीक है इस जंबू द्वीप में भाग हैं इसके बीच में मेरू परवत है मेरू ठीक है ये पूरा जंबू द्वीप है ये ये complete जंबू है जंबू क्या होता है जामुन का पेड़ है यहां पर बहुत बड़ा तो इसलिए नाम है ये जंबू द्वीप हो गया इस जंबू द् बहाग है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नो यह नौ हो गए क्या एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नो ठीक है अब यह जो नौमा पाट है ना इसका नाम भी भारत है भारत भाग जो लास्ट जो लास्ट आपको दिख रहा है यह यह वाला दिखा आपको यह जो लास्ट पार्ट है यहां पर कहीं एक छोटा सा अर्थ है बेसे अब सब्सक्राइब है यह अब इसे अब ही आप लोगों को गला ही पता है तो हम इसे गोले में थोड़ा बनाइंगे है ना यह जो लास्ट पार्ट है कि यह जो लास्ट पर्ट है यह यहां में पर एक पनू sab सा चोटू-चोटू सा गोला मान लीजिए जो रखा हुआ है वो है भारत अब बताईए क्वेस्टन्स तो यह अर्थ आप इसे कह सकने इस अर्थ भारत वर्ष ठीक है और उस भारत के अंदर एक भारत भूमी है वो जो भारत भूमी है वो हमारा इंडिया है वो कहां से लेके कहां तक है वो हिमाले परवत से लेकर अब मैं आपको एक छोटा सा जो अपने टीओ वीपी में मॉडल है वो अगर दिखाने की कोशिश करूं तो आपको लाइन दिखाते हैं कि यूट्यूब से तो आपको यूल गेट अमोर क्लियर पिक्चर इंट्रेस्टिंग है बोर तो नहीं हो रहा है आप लोगों को इफ एनिधिंग इस गेटिंग बोर लेट मिनों विल कंप्लीट इन यूनों फाइव तेन मोर मिनिट्स है अगर मेरे पास यह अगर मेरे पास यह अगर मेरे पास यह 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 वेदिक मॉडल आफ यूनिवर्स एक बार देखने वेदिक यह आपको सब यूट्यूब पर मिलेगा भारत भूमी यह तो इस पिक्चर में आपको सारे पिक्चर्स भी इस बार नहीं दिखा पा रहा हूं इस पिक्चर्स एक साथ एक जगे आपको डिस्प्ले कर दूँगा तो यह यह अरी वह थो यह एक स्कॉलर है राधमौन प्रभू अँन्होंने बहुत सारा इस पर रिसर्च करा है और आपको यह फ्यूज़़वार्य बार आपको प्रक्रश करक्षाए और यह वह जद्द में पर दूज़़ए और रॉट यह फ्यूज़़ई-र प्रक्षज झाल झाल